नमस्कार दोस्तों, BHIC 101 की सीरीज का ये चौथा चैप्टर होगा। चैप्टर का नाम है नवपाषाण काल। इससे पहले तीन चैप्टर ऑलरेडी अपलोड किए जा चुके हैं, तो अगर आपने उन चैप्टरों को अभी नहीं पढ़ा है तो सबसे पहले उन चैप्टरों को जरूर पढ़िएगा ताकि इस चैप्टर को समझने में आपके लिए आसानी हो। इसके साथ साथ यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल से जुड़ना ना भूलें। आज की क्लास में हम नवपाषाण काल की संस्कृति का अध्ययन करेंगे। इसके साथ साथ भारत में नवपाषाण काल के कौन-कौन से स्थल मिले हैं उनके ऊपर भी चर्चा की जाएगी। इससे पहले आप तीसरे चैप्टर में पूरा पाषाण काल और मध्य पाषाण काल की संस्कृति और उनसे संबंधित स्थलों का अध्ययन कर चुके हैं। तो आशा है चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ रही हैं। कमेंट बॉक्स में कमेंट लगातार करते रहिए ताकि हमें भी ये पता चल पाए कि आपको चीज़ें समझ में आ रही हैं या नहीं आ रही हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। और सबसे पहले हम ये जानते हैं कि नवपाषाण युग से हम क्या समझते हैं। तो जैसे कि चैप्टर की प्रस्तावना दी गई है और प्रस्तावना हमें यह बताती है कि अगर हम नवपाषाण काल मानव संस्कृति की बात करें तो नवपाषाण काल मानव संस्कृति इतिहास का एक बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण चरण था और इस काल में मनुष्य पूरी तरीके से प्रकृति पर निर्भर नहीं था। अगर आप पूरा पाषाण काल का अध्ययन करेंगे, मध्य पाषाण काल का अध्ययन करेंगे तो आपको पता चलेगा कि उस समय में मनुष्य पूरी तरीके से प्रकृति पर निर्भर था। लेकिन नवपाषाण काल में मनुष्य पूरी तरीके से प्रकृति पर निर्भर नहीं था। उसने अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए प्रकृति का दोहन करना शुरू कर दिया था। यानी कि मनुष्य को अब प्रकृति का ज्ञान हो गया है और मनुष्य प्रकृति का ज्ञान लेकर अब प्रकृति के अनुसार अपने आप को नहीं ढाल रहा, बल्कि प्रकृति की चीज़ों का प्रयोग करके अपने जीवन को सुखमय बना रहा है। प्रकृति के साथ मनुष्य का लंबा जुड़ाव है और पौधे और जानवरों की उपयोगिता को मनुष्य अब समझ चुका है और वो अपनी आवश्यकताओं के हिसाब से उसमें बदलाव भी कर रहा है। उन्होंने कुछ जानवरों को कृषि कार्य में सहायता के लिए पालना भी शुरू कर दिया है, जबकि पूरा पाषाण काल में मनुष्य जानवरों को नहीं पाल रहा है, केवल शिकार कर रहा है, आखेट करके अपना जीवन यापन कर रहा है। लेकिन नवपाषाण काल में मनुष्य ने क्या करा, जानवरों को पालना भी शुरू कर दिया, कृषि कार्य में सहायता उससे लेनी भी शुरू कर दी। इतने नहीं, खेती के लिए भोजन की आत्मनिर्भरता की दिशा में सबसे बड़ा कदम उठाया और कृषि के लिए जंगलों को साफ करना शुरू किया। यानी कि पूरा पाषाण काल में तो आपने पढ़ा था मनुष्य या तो आखेट करता था यानी कि शिकार करता था, या फिर कंदमूल फल फूल खा के अपना जीवन यापन करता था। लेकिन नवपाषाण काल में क्या परिवर्तन आया, मनुष्य ने कृषि की शुरुआत कर दी है, जंगलों को साफ करा, भूमि को खेती लायक बनाया। अब मनुष्य खाना बदोश जीवन से निकलकर स्थायी रूप से निवास करेगा। यानी कि पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल में इंसान क्या कर रहा है, पूरा पाषाण काल मध्य पाषाण काल में मनुष्य एक स्थान से दूसरे स्थान पर भटक रहा है। लेकिन नवपाषाण काल में मनुष्य स्थायी जीवन व्यतीत करने शुरू कर देगा, नई नई तकनीकों का इस्तेमाल करना शुरू कर देगा, नए नए औजारों का प्रयोग करना शुरू कर देगा। लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है कि मनुष्य पुरानी चीज़ों को छोड़ देगा। अब वो अब भी शिकार करेगा, अब भी भोजन इकट्ठा करेगा, लेकिन कुछ हद तक कम। तो नवपाषाण काल की संस्कृति के बारे में आपको पता चल गया।
आगे हम इस चीज़ का और भी विस्तार से अध्ययन करेंगे। तो अब हम ये पढ़ेंगे कि नवपाषाण काल की जलवायु कैसी थी और लोग अपना जीवन निर्वाह कैसे कर रहे थे। तो जैसे कि आपने प्रागैतिहासिक काल को पढ़ा था, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे ये बताओगे कि प्रागैतिहासिक काल से आप क्या समझते हैं। थर्ड चैप्टर की शुरुआत मैंने इसी से करी थी कि प्रागैतिहासिक काल से हम क्या समझते हैं। तो प्रागैतिहासिक काल को विभिन्न सांस्कृतिक युगों में बांटा गया है, जैसे पूरा पाषाण युग, मध्य पाषाण युग, नवपाषाण युग और ताम्र पाषाण युग। यानी कि प्रागैतिहासिक मनुष्य के जो प्रागैतिहासिक काल है उसे कितने भागों में बांटा है हमने? चार भागों में। सबसे पहला कौन सा है? पूरा पाषाण, जिसको आपने पढ़ चुके हो। फिर है मध्य पाषाण, इसे भी आप पढ़ चुके हो। अब इसके बाद अब कौन सा है? नवपाषाण, जो आप पढ़ोगे, और इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर में आप ताम्र पाषाण युग के बारे में पढ़ोगे। इसके साथ साथ पूरा पाषाण और मध्य पाषाण का जो मनुष्य था वो भोजन पदार्थों का उत्पादन नहीं करता था, वो जानवरों को नहीं पालता था, खेती शुरू नहीं हुई थी। वो प्राकृतिक रूप से उपलब्ध पौधों के भोजन जैसे कंदमूल, फल फूल, पत्ते, फलियां यही इकट्ठे करता था, मछलियों को मारता था और जंगली जानवरों का शिकार करता था। कहाँ पर? पूरा पाषाण काल और मध्य पाषाण काल में। लेकिन नवपाषाण काल में चीज़ों में क्या आ गया? परिवर्तन आ गया और दुनिया में सांस्कृतिक रूप से बदलाव आने लगा। नवपाषाण काल की संस्कृतियों ने स्थायी निवास शुरू कर दिया और ग्रामीण बस्तियों की स्थापना शुरू हो गई। हालांकि नवपाषाण काल की जो संस्कृतियां हैं ये गांव में हैं, लेकिन उन्हें धातु के बारे में ज्ञान नहीं है, मेटल के बारे में नहीं पता है उन्हें। वे पत्थर के ही औजारों का प्रयोग कर रहे हैं। पत्थर के औजारों के साथ साथ मिट्टी के बर्तनों को बनाना उसने शुरू कर दिया है। नवपाषाण काल में मनुष्य ने पौधों की खेती शुरू कर दी है और घरेलू पशुओं को पालना भी शुरू कर दिया है। यानी कि जो नवपाषाण काल का मनुष्य है वो ग्रामीण बस्तियों में स्थायी निवास तो कर रहा है, लेकिन फिर भी उसे धातु के बारे में नहीं पता, जैसे लोहे के बारे में नहीं पता, तांबे के बारे में नहीं पता, तो ये सब धातु हैं, इनके बारे में उसे नहीं पता है। तो वो पत्थर के ही औजारों को और भी अच्छे ढंग से प्रयोग कर रहा है, पत्थ और इसके साथ साथ मिट्टी के बर्तन बनाने उसने सीख लिए हैं। इवन जितने भी हमारे नेचुरल रिसोर्सेज हैं, यानी कि जो प्राकृतिक संसाधन हैं, उसको भी उसने अपनी ज़रूरतों के हिसाब से प्रभावी रूप से संशोधित कर दिया है, जिससे खाद्य सुरक्षा बढ़ी है। खाद्य सुरक्षा का मतलब यह है कि अगर हम कल के लिए भी रख रहे हैं खाना, आने वाले समय के लिए भी, भविष्य के पूर्वानुमान के लिए भी, तो खाद्य सुरक्षा है। क्योंकि मनुष्य जब शिकार कर रहा था तो शिकार करके उसने खाना खत्म कर दिया, अब उसे दोबारा खाने के लिए फिर से शिकार करना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पर उसके पास खाद्य सुरक्षा है, कृषि के माध्यम से उत्पादन ज़्यादा हो रहा है, तो जीवन जीने के तरीके बदल गए। अब इंसान और भी कुछ काम कर सकता है, लेकिन पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल में इंसान सिर्फ खाने की खोज के लिए भटक रहा है। अब आपके पास खाद्य आपूर्ति है तो आप और भी कुछ काम भी करोगे। इधर मनुष्य ने पौधों, पशुओं को भी, जानवरों को भी पालतू बनाना शुरू कर दिया है। जानवरों और पौधों की देखभाल करने के लिए उसने एक जगह पर स्थायी निवास भी शुरू कर दिया, क्योंकि कहाँ कहाँ तक वो जानवरों को लेकर भागेगा, कहाँ कहाँ तक अपने खेतों को उठा के भागेगा, खेतों को तो उठा के नहीं भाग सकता। इसलिए जहाँ पर मनुष्य ने कृषि करी वहीं पर उसने बसना भी शुरू कर दिया। और मनुष्य ने प्रारंभिक रूप से जहाँ बसा वो नदियों के किनारे बसा, क्योंकि नदियों के किनारे की जो ज़मीन थी वही उपजाऊ थी। ये सब का सब कहाँ हो रहा है? ये सब हो रहा है नवपाषाण काल में। इतनी बात क्लियर हो गई। आगे नवपाषाण संस्कृति को डिफाइन किया जाएगा।
कह रहा है नवपाषाण शब्द का प्रयोग पहली बार एक व्यक्ति थे जिनका नाम था सर जॉन लुबॉक। तो नवपाषाण शब्द का पहली बार जो प्रयोग करा वो सर जॉन लुबॉक ने किया 1865 में अपनी किताब के अंदर। वे इंग्लैंड के अवेबेरी के पहले सामंत थे और सांस्कृतिक इतिहास के ऊपर उन्होंने नवपाषाण युग की अवधारणा को जोड़कर इसमें पाषाण युग, कांस्य युग और लोह युग को तीन तरीके से बांटने की मांग करी। यानी कि नवपाषाण युग का पहली बार प्रयोग किसने करा है? सर जॉन लुबॉक ने। कब किया? 1865 में। इन्होंने ये कहा कि नवपाषाण युग को तीन भागों में बांट देना चाहिए हमें। एक पाषाण युग यानी कि जहां पर हम पत्थरों का ही प्रयोग कर रहे हैं, फिर एक कांस्य युग, तांबे में टीन मिलाकर कांसा बनाया जाता है भाई, यानी कि कांस्य युग में बांट दो। जो हड़प्पा सभ्यता है वो कांस्य युगीन है। और आगे चलकर लोह युग, यानी कि ये कह रहे हैं कि नवपाषाण संस्कृति को आप कितने भागों में बांट दो? तीन भागों में, पाषाण युग, कांस्य युग और लोह युग। 1830 के बाद सीजे थॉम्सन ने भी यही चीज़ प्रस्तावित की। तो नवपाषाण शब्द का अर्थ क्या है भाई, पहले हमें यह भी जानना होगा। तो नव शब्द का अर्थ तो नया है और लिथिक का अर्थ है पत्थर, यानी कि पाषाण का अर्थ है पत्थर। तो जैसे पुरा पाषाण यानी कि पुराना पाषाण और नव पाषाण मतलब नया पाषाण। इस दौरान लोगों ने क्या करा, पॉलिश किए गए पत्थरों के औजारों का प्रयोग करना शुरू कर दिया, कुल्हाड़ियों का उपयोग करना शुरू कर दिया जिन्हें सेल्ट कहा जाता था। नवपाषाण काल के अगर आप उपकरण देखोगे तो आप चित्र 4.1 यानी कि ये जो आपके सामने पत्थर दिखाई दे रहे हैं, इस टाइप के औजारों का प्रयोग इंसान ने नवपाषाण काल में शुरू कर दिया है। इतनी बात क्लियर है। इंसान विभिन्न प्रकार की गतिविधियों में शामिल है, तो अगर हम बहुत सारे कार्य कर रहे हैं तो हमें अलग-अलग टूल्स की जरूरत पड़ेगी, हमें अलग-अलग उपकरणों की जरूरत पड़ेगी। बिल्कुल ऐसे ही उस समय भी था, इंसान अलग-अलग गतिविधियां कर रहा है इसलिए उसे अलग-अलग उपकरणों की जरूरत है। पूरा पाषाण काल में अगर हम देखेंगे तो खुरदुरे फलक वाली सतह होती थी, पत्थरों को काट छांट कर तराश दिया जाता था। लेकिन अगर आप नवपाषाण काल की बात करोगे तो नवपाषाण काल के औजार बहुत ज़्यादा परिष्कृत हैं, पॉलिश किए गए हैं, उसमें जो धार है वो ब्लेड के आकार के जैसी है, लेकिन इससे ये पता चलता है कि धातु का उपयोग अभी शुरू नहीं हुआ है। तो ये बात भी आपको पता चल गई कि नवपाषाण शब्द क्या आया है और कहाँ से आया है और इस शब्द का प्रयोग हम कहाँ कहाँ कर सकते हैं। आगे है नवपाषाण क्रांति की अवधारणा। तो नवपाषाण काल के लोग क्या, यानी कि देखो क्रांति का मतलब क्या है, एक बिल्कुल नई चीज़ लेकर आना। तो मनुष्य के जीवन में एक बहुत बड़ी क्रांतिकारी युग था, उसका रीज़न ये था कि मनुष्य अब स्थायी निवास व्यतीत कर रहा है, उससे पहले मनुष्य खाना, मनुष्य जो है वो खाना बदोश है। तो प्रारंभिक काल की अगर हम बात करें तो इंसान कैसे हो गया, उसका सांस्कृतिक विकास बहुत तेज गति से आगे बढ़ा। और 1941 में एक व्यक्ति थे जिनका नाम था वी गार्डन. तो we garden child ने इसे नवपाषाण क्रांति का नाम दिया है कि जहाँ से मनुष्य के अंदर इतना ज्ञान आ गया कि वो स्थायी निवास व्यतीत, स्थायी निवास में रह रहा है। इसके साथ साथ कृषि का युग शुरू हो चुका है, पशुपालन का युग शुरू हो चुका है। नवपाषाण क्रांति की अवधारणा में कृषि की शुरुआत है, पशुपालन है, स्थायी जीवन है और खाद्य सामग्री को एकत्रित करने वाली अर्थव्यवस्था से मनुष्य बाहर आ चुका है। हालांकि कुछ लोग अब भी उसी अर्थव्यवस्था पर निर्भर हैं, लेकिन फिर भी बहुत सारे लोगों के जीवन में परिवर्तन आ चुका है। तो यहाँ से यहाँ तक जो चीज़ें लिखी हुई हैं इसकी चर्चा हम बार-बार पहले से ही कर चुके हैं।
लेकिन इस संबंध में इतिहासकारों में बहुत सारे विवाद हैं। इतिहासकारों की एक शाखा ये कहती है कि मनुष्य कृषि की शुरुआत कैसे करेगा, उसके लिए वो अलग धारणाएं बताते हैं, जबकि कुछ लोग इसके लिए अलग धारणाएं बताते हैं। जैसे कि यहाँ पर चार पांच विचारधाराएं दी गई हैं जिसकी शुरुआत मैं कर रहा हूँ। कह रहा है खेती की शुरुआत कैसे हुई, इस बारे में अलग अलग इतिहासकारों में भिन्नता है। जैसे कि we garden child ये कहते हैं कि मे बी जलवायु में परिवर्तन हुआ होगा, मौसम अब कृषि के अनुकूल हो गए होंगे, जिसकी वजह से दक्षिण पश्चिम के एशिया में, दक्षिण पश्चिम एशिया के इलाके में खेती की शुरुआत हुई होगी। यानी कि we garden child जो है वो ये कहते हैं कि खेती की शुरुआत में मनुष्य का रोल नहीं है बल्कि प्रकृति का रोल है। जलवायु में परिवर्तन हुआ होगा और जलवायु में परिवर्तन की वजह से, क्लाइमेट चेंज की वजह से अब जो मौसम है वो कृषि के अनुकूल हो गया होगा, कृषि के हिसाब से हो गया होगा, जिसकी वजह से कृषि की शुरुआत हुई होगी। यानी कि भू आकृति विज्ञान और जलवायु कारकों के परिणाम स्वरूप यहाँ पर एक मरुद्यान का निर्माण हुआ होगा और इसके आसपास कृषि का विकास हुआ होगा। ऐसा कौन कह रहे हैं? We garden child. यानी क्वेश्चन ये बने कि शिकार भोजन संग्रह से कृषि के संक्रमण के बारे में वाद विवाद की चर्चा कीजिए। यानी कि ये क्वेश्चन ये कह रहा है कि मनुष्य पूरा पाषाण से नवपाषाण युग में किस प्रकार से प्रवेश कर रहा है, उसमें उसका योगदान है या क्लाइमेट का योगदान है। तो देखो, तो we garden child तो ये कह रहे हैं भाई क्लाइमेट का योगदान है, जबकि रॉबर्ट ब्रैडवुड ये कह रहे हैं कि जलवायु परिवर्तन की इस अवधारणा को चुनौती दे रहे हैं। वो कह रहे हैं ऐसा कुछ भी नहीं है, मनुष्य धीरे धीरे क्रम रूप से आगे बढ़ता रहा और पशु और पौधों की प्रजातियों के बारे में जानना शुरू हुआ और खेती की शुरुआत वहीं से हुई। पौधारोपण और पशुपालन की वजह से ही कृषि का विकास हुआ क्योंकि अतिरिक्त फसलों की जरूरत पड़ी। जबकि लुइस आर बिनफोर्ड ये कहते हैं कि भैया जनसंख्या बहुत तेज गति से बढ़ी, जनसंख्या में वृद्धि हुई तो लोगों को अतिरिक्त भोजन की जरूरत पड़ी और अतिरिक्त भोजन के लिए मनुष्य ने प्रयास किया भोजन की व्यवस्था करने का और इसी वजह से कृषि का विकास हुआ होगा। जबकि कैंट प्लानरी का ये कहना है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, कृषि की शुरुआत एक घटना के बजाय एक लंबे प्रोसेस है, यानी कि अचानक से हुई कोई घटना नहीं है, इसके पीछे एक बहुत लंबा समय लगा है। जहां इंसान जब शिकार करता था तो उसने मौसम को धीरे धीरे समझना शुरू करा, परिस्थिति को समझना शुरू करा, पौधे और जानवरों का दोहन करा। इसके बाद उसने देखा कि हाँ भाई, हम भी पृथ्वी से, हम भी प्रकृति ज्ञान प्राप्त करके उसमें उर्वरकता को ध्यान में रखते हुए अलग अलग फसलों को उगा सकते हैं और इस प्रकार से मनुष्य ने मक्का और गेहूं जैसे कुछ पौधों की किस्मों को विकसित किया और इस प्रकार से कृषि का विकास हुआ। एक अन्य विचारधारा ये कहती है कि संस्कृति को पर्यावरण के अनुकूलन, यानी कि मनुष्य धीरे धीरे करके पर्यावरण के साथ अपना तालमेल बिठा ले रहा है, धीरे धीरे वो पर्यावरण का अध्ययन कर ले रहा है, पर्यावरण को समझ ले रहा है, पर्यावरण की हर गतिविधि को बारीकी से देख रहा है। क्या उसके मन में ये प्रश्न आ रहे हैं कि जो पौधे उगे हुए हैं ये पौधे कहाँ से आए। उसके मन में ये प्रश्न उठ रहा है कि नदियों के पास वाली जगह पर अलग प्रकार की जो गतिविधियां हैं वो कैसे हैं। और जब वो इन चीज़ों का अध्ययन कर ले रहा है तो उसके बाद मनुष्य स्वयं प्रयास कर रहा है और इस वजह से कृषि की शुरुआत हुई होगी। तो कृषि की शुरुआत कैसे हुई होगी, इसके लिए अलग अलग इतिहासकारों की अलग अलग राय है, उनमें से कुछ विचारधाराएं यहाँ पर दी गई हैं। और सबसे बढ़िया जो विचारधारा है वो विचारधारा यही है कि समय के साथ मनुष्य ने प्रकृति को समझा, उसका अध्ययन किया, धीरे धीरे करके उसने बारीकी से हर एक चीज़ का गहराई से अध्ययन किया और उसके बाद खुद प्रयोग किए और वो प्रयोग जब सफल हो गए, यही एक बड़ा क्रांतिकारी परिवर्तन था। यहीं से शुरुआत होती है कृषि की।
अब हम ये पढ़ेंगे कि विश्व के संदर्भ में नवपाषाण काल संस्कृतियाँ कहाँ कहाँ पर रही हैं। तो कृषि और पशुपालन की शुरुआत यही नवपाषाण काल है और स्थायी बस्तियों का बसना। ये सांस्कृतिक लक्षण कभी-कभी साथ तो कभी-कभी अलग हैं। दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग समय पर ये चीज़ें हुई हैं। किसी हिस्से में जैसे कि मिस्र की सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता, आज से अगर हम बात करें तो लगभग 9000 साल पहले यानी कि 7000 बीसीई में मेसोपोटामिया में कृषि की शुरुआत हुई। तो नवपाषाण युग के सबसे पहले जो साक्ष्य मिल रहे हैं वो मिस्र में नील नदी के किनारे मिल रहे हैं, इसराइल में मिल रहे हैं, फिलिस्तीन में मिल रहे हैं, सीरिया और मेसोपोटामिया में मिल रहे हैं। जबकि भारत की बात की जाए तो सिंधु क्षेत्र के आसपास सिंधु घाटी जो सभ्यता थी यहाँ पर कृषि के जो साक्ष्य मिले हैं। गंगा घाटी चीन और मेसो अमेरिका तक कृषि के साक्ष्य माने जाते हैं। कुल मिलाकर ये माना जाता है कि आज से दस हज़ार बीसी तक दुनिया के कई हिस्सों में कृषि और पशुपालन की शुरुआत हो गई होगी। तो यानी कि विश्व के संदर्भ में नवपाषाण काल की शुरुआत मिस्र की नील घाटी सभ्यता, इजराइल, फिलिस्तीन, सीरिया और मेसोपोटामिया के आसपास शुरुआत हुई है, ऐसा मानना है। जबकि अगर हम भारत की नवपाषाणकालीन संस्कृति की बात करें तो उसकी चर्चा अभी की जाएगी। नवपाषाण काल और उसके समय के आसपास भारत के उत्तर पश्चिमी भागों में भी, कश्मीर, दक्षिण भारत और पूर्वी भारत में बाद के चरणों में नवपाषाण काल संस्कृतियां दिखाई दी हैं। तो अब तक हमने ये समझा है कि नवपाषाण काल से हम क्या समझते हैं, किस प्रकार से मनुष्य खाना बदोशी जीवन से स्थायी जीवन में बस रहा है और इसके लिए लोगों की अलग-अलग धारणाएं क्या हैं। अब हम भारत की नवपाषाण संस्कृतियों का अध्ययन करेंगे। तो भारत की अगर हम नवपाषाण संस्कृतियों की बात करें तो 1842 की बात है। भारत में एक स्टेट है आज के टाइम पे कर्नाटक, और कर्नाटक में एक डिस्ट्रिक्ट है रायचूर। तो 1842 में यानी कि 1842 में भारत में कर्नाटक के रायचूर जिले में मैसूरू द्वारा बाद के 1867 में असम की ब्रह्मपुत्र घाटी में और जॉन लुबॉक द्वारा नवपाषाण काल की कुल्हाड़ी का पता चला, यानी कि असम की ब्रह्मपुत्र घाटी में और कर्नाटक के रायचूर जिले में। जबकि कर्नाटक का जो रायचूर जिला है यहाँ पर 1842 में और असम के ब्रह्मपुत्र घाटी की जो बात है यहाँ पर 1867 में नवपाषाण काल की एक कुल्हाड़ी के बारे में पता चलता है। और इसके माध्यम से आसपास के क्षेत्रों की खुदाई शुरू हो जाती है और ये माना जाता है यहाँ पर पक्का नवपाषाणकालीन सभ्यता होगी ही होगी। इस प्रकार से आगे बड़े पैमाने पर खेती, बड़े पैमाने पर खुदाइयाँ होती हैं और बड़े पैमाने पर गहराई से अध्ययन किया जाता है तो पता चलता है कि कश्मीर की घाटी में भी ये संस्कृति थी। इसी प्रकार से वर्तमान में जो बलूचिस्तान नाम की जगह है पाकिस्तान के अंदर, यहाँ के मेहरगढ़ में गेहूँ और जौ के बारे में पता चला कि यहाँ के लोगों ने गेहूँ और जौ को उगाया है। लेकिन इलाहाबाद जो कि प्रयागराज के नाम से जाना जाता है, इसके आसपास जो है चावल की खेती महत्वपूर्ण थी। यानी कि भारत की नवपाषाण काल संस्कृति देखोगे तो उत्तर भारत में भी कुछ क्षेत्र हैं और दक्षिण भारत में भी कुछ क्षेत्र हैं। जैसे कि सबसे पहले हम उत्तर पश्चिमी संस्कृति के बारे में अध्ययन करेंगे। जैसे कि उत्तर पश्चिमी भाग में अफगानिस्तान और पाकिस्तान के जो क्षेत्र हैं यहाँ पर नवपाषाणकालीन संस्कृति मिली है। उत्तरी क्षेत्र की बात करोगे तो यहाँ पर कश्मीर के क्षेत्र में विंध्या की पहाड़ी और गंगा की घाटी जैसे प्रयागराज, मिर्जापुर और बेलन नदी घाटी, इन सभी क्षेत्रों में नवपाषाणकालीन संस्कृति के साक्ष्य मिले हैं। तो सबसे पहले हम उत्तर पश्चिमी क्षेत्र की नवपाषाणकालीन संस्कृति का अध्ययन करेंगे।
तो जब हम उत्तर पश्चिमी यानी कि नॉर्थ वेस्ट की बात करते हैं तो पाकिस्तान का जो क्षेत्र है वो पहले अखंड भारत में था, वर्तमान में पाकिस्तान में है, अफगानिस्तान में है। इस क्षेत्र में गेहूं और जौ की खेती की जाती थी, यानी कि उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में जो नवपाषाणकालीन संस्कृति थी, यहाँ पर कौन सी खेती की शुरुआत की गई? तो यहाँ पर गेहूं की खेती की शुरुआत की गई, जौ की खेती की शुरुआत की गई, पशुपालन के साक्ष्य मिले हैं। यह दुनिया के शुरुआती क्षेत्रों में से एक है जहाँ पशुपालन और पौधारोपण दोनों के साक्ष्य एक साथ मिले हैं। यानी कि दुनिया में जो साक्ष्य मिले, दुनिया में जो सबूत मिले, या तो कहीं पर खेती के सबूत मिले हैं या कहीं पर पशुपालन के सबूत मिले हैं। लेकिन ये जगह ऐसी है उत्तर पश्चिमी क्षेत्र जहां पर खेती और पशुपालन दोनों के एक साथ साक्ष्य मिले कि लोग खेती भी करते थे और पशुपालन भी करते थे। मध्य एशिया की परिधि के क्षेत्र में एक प्रकार का जो है गेहूं, उसके साक्ष्य मिले हैं। इसी प्रकार से एजिलोप ताउशी जो कि गेहूं की एक प्रजाति है, उसके साक्ष्य मिले हैं। उत्तरी अफगानिस्तान की गुफाओं से शिकारी संग्रहकर्ता जीवन के बारे में साक्ष्य मिले हैं कि लोग जंगली भेड़, बकरी आदि का शिकार करते थे। गेहूं की खेती के साक्ष्य मध्य एशिया के आसपास मिले हैं। जैसे कि यहाँ पर बॉक्स में मेहरगढ़ के बारे में बताया गया है। मेहरगढ़ की अगर हम बात करेंगे, आपने अगर एनसीईआरटी की किताबें पढ़ी हैं तो सिक्स क्लास की एनसीईआरटी में बहुत अच्छे से मेहरगढ़ के बारे में बताया गया है। तो मेहरगढ़ की अगर हम बात करें तो ये बलूचिस्तान में इलाका है। तो मेहरगढ़ जो है वो बोलन नदी के तट पर है, बलूचिस्तान के अंदर है और एक जगह है क्वेटा, वहाँ से डेढ़ सौ किलोमीटर लगभग दूर है। इस स्थल में 200 हेक्टेयर का क्षेत्र शामिल है जहाँ पर यह सभ्यता फली फूली है। मेहरगढ़ में नवपाषाणकालीन संस्कृति के जो स्थल हैं वो लगभग 7000 से 5500 बीसी ही पुराने हैं, यानी कि लगभग आज से 8 से 9000 साल पुरानी बातें हैं ये। यहाँ मिट्टी के बर्तन के उपयोग की संस्कृति मिली है। यहाँ पर लोग क्या थे, स्थायी रूप से बसने शुरू हो गए थे। पॉलिश किए गए पत्थर की कुल्हाड़ियों का प्रयोग कर रहे हैं, चक्कियों का प्रयोग कर रहे हैं, छोटे-छोटे पत्थर और हड्डी के औजारों का प्रयोग कर रहे हैं। मिट्टी के बर्तन का हालांकि उपयोग नहीं करते थे। जौ, गेहूं की खेती, भेड़ बकरी और अन्य मवेशियों को ये पालते हैं। इस स्थल पर पाए जाने वाले बैर, खजूर, जुजबे आदि जो हैं, इससे पता चलता है कि ये लोग इन चीज़ों को खाते होंगे। तो मेहरगढ़ कहाँ पर है? बोलन नदी के किनारे पर है। कौन सी जगह पर है? बलूचिस्तान में है। कितने हेक्टेयर में फैला हुआ क्षेत्र है? लगभग 200 हेक्टेयर में, जहाँ पर नवपाषाण काल के संस्कृति के परिणाम और प्रमाण मिले हैं। आज से लगभग 9000 साल पहले यानी कि सेवन थाउजेंड बीसीई में यहाँ पर खेती की शुरुआत हो चुकी है। लोग पशुपालक भी हैं और कुल्हाड़ियों का प्रयोग कर रहे हैं। उस समय के लोग मिट्टी से अपने घरों को बनाते थे और मरे हुए लोगों को घरों के अंदर ही दफनाते थे। शवों के पास बकरी की लाशें और आभूषण भी मिले हैं, जिससे पता चलता है कि बकरी को यहाँ पर पालते होंगे। घरों का आकार जो था वो two into one point eight metre का होता था। घरों में पीसने के पत्थर और पत्थर के धारदार ब्लेड भी पाए गए हैं, जो कि मे भी कटाई के काम आते होंगे और गेहूं वगैरह को पीसने के लिए चक्कियां घर में लगी होंगी। उस समय लोगों द्वारा शंख, चूना पत्थर, फिरोजी मोती, लाजवर्त और बलुआ पत्थर के गहने का इस्तेमाल भी किया जाता होगा, ऐसे सबूत हमें मिले हैं।
मेहरगढ़ की जो सभ्यता है इसे अलग-अलग अवधि में बांटा गया है। अवधि दो की अगर हम बात करें तो ये पैंसठ सौ बीसी से पैंतालीस सौ बीसी के बीच में है, जबकि अवधि तीन की बात करें तो ये forty eight double zero B C से three five double zero B C तक मानी जाती है। तो अगर हम बात करें तो इस काल में मिट्टी के बर्तनों का प्रयोग मिला है। टेराकोटा जिसे हम पक्की मिट्टी कहते हैं, इसकी मूर्तियां मिली हैं। इतने नहीं, महिलाओं के बीच गहनों के उपयोग के बारे में भी हमें पता चलता है। इस अवधि में हंसिया का प्रयोग भी किया गया है। हंसिया आप जानते ही हैं, लोहे की एक दराती सी होती है, ठीक है भाई। मेहरगढ़ का महत्व क्या है, तो मेहरगढ़ की अवधि की अगर हम बात करें तो इससे हमें प्राचीन जीवन के बारे में पता चलता है, महत्वपूर्ण फसलों के बारे में पता चलता है, मनुष्य की सभ्यताएं किस प्रकार से फल फूल रही थी, उस समय की संस्कृति कैसी थी, इन सब के बारे में हमें पता चलता है। यानी कि मानव के प्राचीन इतिहास के बारे में जानकारी का एक बहुत बड़ा स्रोत है कौन, मेहरगढ़। तो उत्तर पश्चिमी क्षेत्र की नवपाषाणकालीन संस्कृति की अगर आप बात करोगे तो ये कहाँ पर है, पाकिस्तान और अफगानिस्तान में, और जिसका सबसे जीता जागता उदाहरण कहाँ पर मिलेगा आपको, मेहरगढ़ में। इसी प्रकार से एक जगह और है किली गुल मोहम्मद। किली गुल मोहम्मद की बात करोगे तो ये पाकिस्तान की क्वेटा घाटी में है। इस स्थल से तीन सांस्कृतिक कालों के बारे में पता चला है। यहाँ के लोगों द्वारा छप्पर वाले घर थे और मिट्टी से घर बनाए जाते थे, ऐसे हमें सबूत मिले हैं। मिट्टी के बर्तन और लाल मिट्टी से बने बर्तनों को काले रंग से रंगा गया है, इसके भी हमें सबूत मिले हैं। कहाँ से, किली गुल मोहम्मद से। ये सब कहाँ की संस्कृतियाँ हैं, ये उत्तर पश्चिमी क्षेत्र की नवपाषाणकालीन संस्कृति हैं। अब हम उत्तरी क्षेत्र की बात करेंगे भारत के, तो भारत के उत्तरी क्षेत्र में आएगा कौन सा इलाका, भारत के उत्तरी क्षेत्र में आएगा कश्मीर का इलाका। तो उत्तरी नवपाषाण काल की सांस्कृतिक स्थल कहाँ मिले हैं हमें, कश्मीर में मिले हैं। और जो लगातार रिसर्च हो रही है, हालिया जितने भी शोध हुए हैं उसमें कुछ क्षेत्र मिले हैं जैसे बुर्ज होम, गुफकराल, कानिसपुर। यहाँ पर जो खुदाइयाँ हुई हैं इनसे बहुत सारी सामग्रियाँ हमें मिली हैं, जिससे पता चलता है कि यहाँ पर नवपाषाणकालीन जो बस्तियाँ थी वो बसी हुई थी। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं बुर्ज होम के बारे में। तो बुर्ज होम की बात करें तो कश्मीर क्षेत्र के अत्यधिक ठंडे मौसम से बचने के लिए लोग यहाँ पर क्या करते थे, गड्ढे वाले घर, यानी कि जैसे आजकल बेसमेंट होता है, इस प्रकार के घरों का वो निर्माण करते थे। चार मीटर की गहराई तक गड्ढे किए जाते थे, ऐसा पता चलता है। जितने भी गर्त हैं, जितनी भी गहराई है, इनका आकार अंडाकार होता था और नीचे की तरफ ये चौड़े होते थे, यानी कि ऊपर से पतले होते थे, संकरे होते थे और नीचे की तरफ ये गड्ढे चौड़े होते थे, जिससे पता चलता है कि लोग ठंड से बचने के लिए ज़मीनों में रहते होंगे। घर के भीतर सीढ़ी से वो जाते थे, ऐसा पता चलता है। और मोटे-मोटे मिट्टी के बर्तन बनते थे हाथों से। लोग पत्थरों की कुल्हाड़ी, छेनी, फरसा, इन सब का भी यूज करते थे। इसके अलावा मूसल और कुदाली का प्रयोग भी किया जाता था। उन्होंने जानवरों की खाल पर काम करने के लिए खुरचनी का प्रयोग भी किया। हड्डियों से बर्छियां बनाई निशाना और शिकार के लिए। सुई और तीर का उपयोग भी उन्होंने किया। पत्थर पर शिकार का दृश्य, सूर्य और कुत्ते का चित्रण भी मिला है यहाँ पे। यहाँ के लोग शिकार करते थे, मछली पकड़ते थे और कृषि कार्य भी करते थे। अनाज भंडारण के साक्ष्य मिले हैं कि खेती के बाद जो अनाज होता था उसे गोदाम में रखा जाता होगा। बुर्ज होम में अनाज काटने का एक उपकरण भी मिला है।
इस स्थल के जो कब्रगाह मिली हैं, यानी कि जो कब्रें मिली हैं, यहाँ से जंगली कुत्ते की हड्डी और बारह सींगे के सींग भी प्राप्त हुए हैं। इस क्षेत्र में गेहूं, जौ, आम, मटर और दाल आदि भी बरामद मिले हुई हैं। पालतू जानवरों में भेड़, बकरी, सुअर और कुत्ते के बारे में पता चला है। लाल हिरण, कश्मीरी हिरण, इबैक्स, भालू और भेड़िया की जंगली प्रजातियों की हड्डियां भी यहाँ पर मिली हैं, जिससे पता चलता है इन पशुओं को या तो शिकार किया जाता था या फिर पाला जाता होगा। एक सींग वाले देवता की पूजा भी यहाँ पर की जाती थी। ये सब कहाँ पर साक्ष्य मिले आपको? बुर्ज होम में, जो कि कहाँ पर है? कश्मीर में। ऐसी एक जगह और है गुफकराल। तो गुफकराल की बात करोगे तो यहाँ पर हमें तीन संस्कृति के चरण मिलते हैं। तीन हज़ार बीसी के आसपास इस स्थल पर लोगों ने बसना शुरू किया होगा और उनके गड्ढों में रहने के प्रमाण मिले हैं। भेड़, बकरी, हिरण, बारहसिंगा, भेड़िया और भालू की हड्डियां यहाँ से बरामद हुई हैं। तो ये कश्मीर घाटी के क्षेत्र हैं, कौन से? बुर्ज होम और गुफकराल, जो कि उत्तरी क्षेत्र में पाए जाते हैं। अब हम बात करेंगे मध्य भारत में विंध्याचल की पहाड़ियों की नवपाषाणकालीन संस्कृति के बारे में। तो भारत में सबसे पहले नवपाषाण काल की जो बसावट हुई है वो हुई है बेलन नदी घाटी में। तो अगर कोई आपसे पूछे भारत में नवपाषाणकालीन संस्कृति सबसे पहले कहाँ मिली है, तो वो एक अलग चीज़ हो जाएगी, लेकिन सबसे पहले लोग कहाँ बसे हैं तो वो हो जाएगी बेलन नदी घाटी। यह नदी विंध्याचल की पहाड़ी और कैमूर पर्वतों के उत्तरी भाग में बहती थी। कौन सी नदी? बेलन घाटी। यह नदी टॉन्स नदी की सहायक नदी है जो प्रयागराज के पास गंगा में मिल जाती थी। चूंकि मानसून क्षेत्र आता है इसलिए यहाँ का वातावरण बहुत ज़्यादा समृद्ध था, हरा भरा था। कई जंगली जानवर और जंगली चावल की प्रजातियां भी पाई गई हैं। चोपनी मांडो, कोल्डी हवा, लोहरूदेव, गंगा घाटी के महागरा इस क्षेत्र के महत्वपूर्ण स्थल हैं। यानी कि चोपनी मांडो जगह का नाम है, कोल्डी हवा जगह का नाम है, लोहरादेव जगह का नाम है। ये सब गंगा घाटी के आसपास के क्षेत्र हैं जहाँ पर बड़े पैमाने पर खुदाइयाँ हुई हैं और बहुत सारे सामान मिले हैं, जिसके आधार पर इतिहासकार ये कहते हैं कि नवपाषाणकालीन संस्कृतियाँ यहाँ पर फली फूली होंगी। मिट्टी के बने पात्र, स्तंभ छेद, सूक्ष्म पाषाण निर्मित उपकरण, चक्कियाँ, मूसल, ये सब चीज़ें यहाँ पर मिली हैं। लोग खेती भी करते थे, पशुपालन भी करते थे। भेड़, बकरी, हिरण, कछुए और मछली बरामद हुए हैं। महाघरा में घरेलू चावल के उपयोग के प्रमाण मिले हैं। ये जले हुए अनाज के रूप में मिले हैं, लेकिन हमें चावल की भूसियां भी मृत भांडों से मिली हैं। कुछ विद्वानों का तो ये तक कहना है कि कोल्डी हवा के जो हमें साक्ष्य मिले हैं ये चीन के समान है, जिससे पता चलता होगा मे बी वहां से इनके रिलेशन हों। अब हम बात करेंगे मध्य पूर्व गंगा घाटी के क्षेत्रों की। तो गंगा घाटी के क्षेत्र में एक जगह है चिरंद, जो कि सारण जिले में घाघरा नदी के किनारे है। ऐसी एक जगह है चेचर, एक जगह है सैनुवर और एक है तारादीप। यहाँ पर 2000 बीसी में लोगों के निवास करने के सबूत मिले हैं, यानी कि आज से लगभग 4000 साल पहले यहाँ पर लोग बसने शुरू हो गए होंगे। सैनुवर में खेती कर उपजाए गए चावल के बारे में पता चलता है। जौ, मटर जिसे पाइसम सटाइवम का नाम दिया गया है, मसूर और बाजरा के उत्पादन के सबूत मिले हैं। जबकि चिरंद नाम की जो जगह है यहाँ से मिट्टी के फर्श, मिट्टी के बर्तन और छोटे छोटे पत्थरों से निर्मित वस्तुएं मिली हैं। पॉलिश किए गए पत्थर की कुल्हाड़ियां मिली हैं और पक्की मिट्टी से निर्मित मानव मूर्तियां भी मिली हैं।
इसी प्रकार से मध्य पूर्वी भारत की बात करोगे तो यहाँ पर उड़ीसा के क्षेत्रों में, पश्चिम बंगाल के क्षेत्रों पे कई जगह नवपाषाणकालीन संस्कृति के साक्ष्य मिले हैं। जैसे कि वीरभनपुर में एक महत्वपूर्ण नवपाषाण काल साक्ष्य मिले हैं, जहाँ पर कंधों वाली कुल्हाड़ियाँ, नुकीले बट वाली कुल्हाड़ियाँ और छेनी के प्रमाण हमें मिले हैं। तो मोस्टली देखो सामान तो एक जैसा मिलेगा, बस आपको जगह के नाम याद रखने हैं कि मध्य पूर्वी भारत में कौन सा है, उत्तर में कौन सा है, उत्तर पश्चिम में कौन सा है। इसी प्रकार से पूर्वोत्तर की बात करोगे तो असम और उत्तरी कछार की पहाड़ियाँ आएंगी, गारो की पहाड़ियाँ आएंगी, नागा की पहाड़ियाँ आएंगी। ये कि उच्च वर्षा वाले क्षेत्र हैं, बहुत अच्छी बारिश होती है। आपको पता है मेघालय के मौसिनराम में दुनिया की सबसे ज़्यादा बारिश होती है। यहाँ पर जो जगह है वो है मरकडोला, दाउजली हर्डिंग, सरुटारू, ये असम क्षेत्र के स्थल हैं। यहाँ पर कंधे वाली कुल्हाड़ियाँ, गोलाकार कुल्हाड़ियाँ, डोरी या बेलचा मुद्रित मिट्टी के बर्तन मिले हैं। तो देखे जाओगे तो हर जगह मोस्टली एक जैसे सामान मिले हैं। आप बस जगह के नाम याद रखो, उनके बारे में दो दो तीन तीन पॉइंट लिख देना, आपको नंबर पूरे मिलने हैं। इसी प्रकार से दक्षिण भारत की नवपाषाणकालीन संस्कृति है जो कि आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु और उत्तर पश्चिमी भाग से मिली है। ठीक है भाई, आगे केस स्टडी दी गई है राख के टीलों के बारे में और उसके बाद ये चैप्टर यहीं पर खत्म हो जाता है। राख के टीले की बात करेंगे तो इसके बारे में भैया बहुत ही ज़्यादा संदेह है कि राख के टीलों का प्रयोग किस लिए किया जाता होगा। तो दक्षिण भारत के जब आप नवपाषाण काल संस्कृति का अध्ययन करोगे तो इसमें कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु शामिल हैं और यहाँ पर जो टीले मिले हैं वो राख के टीले मिले हैं। दक्षिण भारतीय नवपाषाण काल की समस्या ये है कि यहाँ पर अगर आप बात करोगे जितने भी स्थल खोजे गए हैं वो बहुत सारे स्थल हैं, सौ से अधिक स्थलों की खोज की गई है। प्रोफेसर के पदैया ने बताया कि उत्तरी कर्नाटक के बुधिहाल नाम की जगह से राख के टीले मिले हैं। राख के टीले से ये पता चलता है मे बी यहाँ पर पौधों की खेती नहीं हुई होगी। राख के टीलों से जो व्याख्याएं आई हैं वो ये बताई जाती हैं कि महाभारत के जितने भी राक्षस थे उन राक्षसों का जो अंतिम संस्कार किया गया उस अंतिम संस्कार के ये राख के टीले हैं। यानी कि महाभारत में जो राक्षस मारे गए थे बहुत सारे, तो उन राक्षसों को जब जलाया गया तो उससे जो राख बची थी वो राख है ये जो राख के टीले मिले हैं। जबकि कुछ लोग कहते हैं ऐसा कुछ नहीं है, ज्वालामुखी वगैरह फटा होगा जिसकी वजह से आसपास राख राख जम गई होगी, वो वाली राख होगी। कुछ लोग कहते हैं नहीं ये राख के टीले पता है किस लिए आए हैं, जब विजयनगर और दिल्ली सल्तनत के बीच में युद्ध हुए होंगे तो अपने पतियों को खो देने वाले महिलाओं ने सती प्रथा को अपनाया होगा और बहुत सारी महिलाओं ने अपनी जान दे दी होगी, ये राख के टीले वहां से आए हैं। कुछ लोग कहते हैं ऐसा नहीं है, ये भी हो सकता है यहाँ पे लोग लोहे के लोहे को बनाते हों, सोने को गलाते हों, ईंटों को बनाते हों, मिट्टी के बर्तन बनाते हों, इस वजह से बहुत सारी राख आई हो, इस वजह से राख के टीले में हो। यानी कि दक्षिण भारतीय नवपाषाणकालीन संस्कृति में बहुत बड़ा राख का टीला मिला है और राख के टीले के बारे में अलग अलग लोगों की अलग अलग राय हैं। खैर कुछ भी हो, हमें वहां से इसके बारे में नवपाषाणकालीन संस्कृति के बारे में पता चलता है। तो दक्षिण भारत की नवपाषाण लोगों की जो कृषि आधारित ग्रामीण अर्थव्यवस्था थी, वे मवेशियों, भैंस, भैंस, बकरी, भेड़ इन सबको पालते थे, सुअर, कुत्ते और उल्लू को भी पालते थे। पक्की मिट्टी से बने मवेशियों की मूर्तियां मिली हैं यहाँ पर। नवपाषाण काल के लोग बाजरा, दालें और फलियां भी उगाते थे। इसके अलावा बाजरा, कोदो बाजरा, काबुली चना, हरा चना, काला चना, जलकुंभी बीन, यहाँ पे इन सबसे प्रमाण से पता चलता है लोग इन चीज़ों की खेती करते होंगे। कुछ जगह पर जौ और चावल भी उगाए जाते थे।
नवपाषाण काल के लोगों ने पॉलिश किए गए पत्थर की कुल्हाड़ियां, पत्थर से बने ब्लेड, चाकुओं, गड़ासों, खुरचनियों का प्रयोग किया होगा। तांबे और कांस्य के पुरा, पुरावशेष बाद के काल में पाए जाते हैं। वे अनाज को पीसने के लिए चक्की का उपयोग करते थे, फूस के घरों का निर्माण करते थे और धूल के रंग व भूरे रंग के हस्तनिर्मित पके हुए बर्तनों का इस्तेमाल करते थे। अगर हम इस दौरान के सामाजिक संगठन और आस्था प्रणाली की बात करें तो इसके बारे में हमें ज़्यादा जानकारी नहीं है कि वो लोग किन चीज़ों को पूजते थे, सोसाइटी थी या नहीं थी, बट हमें बस इतना ही पता है कि भूमि और पौधों पर लोगों का स्वामित्व था। पौधों को उगाने और जानवरों को पालतू बनाना शुरू कर दिया था। चीनी मिट्टी की वस्तुएं और मोती की बनी चीज़ें धीरे धीरे प्रयोग में लाई जानी थी। जो लोग मर जाते थे उन्हें घरों में दफनाया जाता था और कहीं कहीं पर जानवरों को भी दफन किया जाता था। प्रकृति, प्राकृतिक शक्ति यानी कि नेचर की लोग पूजा करते भी होंगे या नहीं भी करते होंगे, इसके बारे में हमें ज़्यादा जानकारी नहीं है। चैप्टर यहीं खत्म होता है। आगे चैप्टर में प्रश्न उत्तर हैं और इसके सारांश हैं। चैप्टर से जो प्रश्न बनेगा पेपर के लिए वो यही बनेगा, नव भारत में नवपाषाणकालीन संस्कृति के साक्ष्य सहित वर्णन कीजिए। तो सबसे पहले आप उत्तर पश्चिम में जिसमें पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बारे में बताओगे, मेहरगढ़ की सभ्यता के बारे में विस्तार से बता देना। फिर उत्तरी क्षेत्र में कश्मीर में बुर्जहोम और गुफकराल के बारे में बता देना। मध्य भारत में विंध्याचल की पहाड़ियाँ, इसके बाद मध्य पूर्वी गंगा नदी के जो क्षेत्र हैं वो बताना, यानी कि दिशाओं के नाम लिख के और फिर वहाँ पर दो तीन जो स्टेट है उनके नाम लिख देना और सामान सब में एक जैसे ही पाए गए हैं, आपको पता है। तो I hope so इसमें से कोई भी प्रश्न आएगा इस चैप्टर से, उस प्रश्न का उत्तर देने में आप सक्षम हैं। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा कि चीज़ें आपको समझ में आ रही हैं या नहीं आ रही हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट चैप्टर में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।